नमस्कार प्यारे विद्धार तो दिजसर्ट क्लासिस के इस ओनलाइन चैनल में फिर से आपका स्वागत और अभिनंदन है मैं आपको पढ़ा रही हो हिंदी और हिंदी में हमारी चल रही है विसर्ग संधी विसर्ग संधी चले इससे पहले मैंने आपको स्वार संधी और आपके वेंजन संधी के बेद करवा दिये स्वार संधी के मैंने आपको पांच उप बेद बहुत विस्तार से अच्छे तरह समझाए है और आपके बिजन संदी के भी मैंने आपको 16 नियम करा चुकी हो विसर्ख संदी का आपके नियम चल रहा है आप नियम नम्बर 6 पांट नियम मैं करवा चुकी हूँ इससे पहले अगर किसी ने भी मेरी क्लास मिस करती है तो आप मेरे i button को click कीजे वहाँ आपको मेरे पिछले वीडियो बिल जाएंगे और विसर्ख संदी कहाँ चलेगा आपका नियम नमबर 6 नियम नमबर 6 क्या कहता है आपका हस्व का धीरगी कराम आपका हस्व स्वर जो आएगा तो यहाँ आपका है नियम नमबर 6 मैंने कं आउपका करवा दयाता है आज नियमम नमबर 6 यानि हस्व स्वर का किज़िररण के से ओएगा एगा अपने शब्द देखेंगा परिक्षांब़ में शब्ट आता है नियरज निरोग, धीरज, निरंदद, दूराज टो इह शब्द होते हैं, तो इनका धिर्गी कराण होता है고 एमाने गलती की दूराज यहां पहर स्वल्द का शब्द आधा दूराजstarा तो गलती मेर्ट से बिजयद आएगा आपका हस्वस्वर होगा वो क्या कर जाएगा संधी होने के बाद यानि संधी करने के पस्चाद वो क्या बन जाएगा आपका देर बन जाएगा चलिए देखते हैं क्या यदि प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण की धोनी में प्रतम शब्द के अंतिम वर्णण की धोनी में विसर्ग से पहले कित से पहले विसर्ग से पहले हस्वस्वर ए अब ए की मातरा आप जानते हों यह होती है और उ हस्वर उ है यह उ की मातरा आपको यह हो विसर्ग से पहले हो एवं इनका मेल रा से हो तो हस्वस्वर ए इ इ उ दिर्गत्वर ए इ मैं बदल जाएगा, अगर आपके प्रतम शब्दी देखिए, मैं पहले शब्दी लिखती हैं, फिर मैं आपको परिवाशे एक तरफ लिखवा रही हूँ, इससे आपको अच्छे तरह समझ में आया हपन करना क्या चाहते हैं, यदि प्रतम शब्दी के अंत्री वरण के दोरी स्क्रीमें आपके विसर्ग से पहले हस स्वर्ए, और इसका मेल आपके किस से हो, रा से हो, तो हस्ट UP, मेल करने के पश्चाद आपके दीरगी कराने, जीर्ग में परिवर्तित हो जाएँगे, यह इसका आपके खरीवाशा है, आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, या फ इसको पहलो उतारी इसका सुत्र है आपका इसको उतारी है फिर इसका सुत्र बताऊंगे आपके जैसे कि मेरी परिवाशा में लिकाता आपके विसर्ग से पहले विसर्ग से पहले आपका क्या आएगा हस्व हस्व ई या फिर क्या आना चाहिए उ आना चाहिए हस्व ई उ आए और इनका मेल कित से हो रा से हो रा से हो तभी आपके जो विसर्ग है वो किसमें बजलेगा धीर्ग में बदलेगा धीर्ग में बदलेगा यानि इधर की जगर आपका छोटे ए की जगर आपके बड़ा ई उ यानि इसकी मात्रा ये और इसकी मात्रा आपके ये मिल जाएगी और इसकी मात्रा क्या थी आपकी ये थी और इसकी मात्रा आपकी अपनी तरफ थी तो आपके जब विसर्ग से पहले आपके छोटा E या छोटा U आए और उसका मेल आपके राव बढ़ने से हो तो आपके संधी करने पर या मेल करने पर विसर्ग आपके विसर्ग यानि आपके किस में बजल जाएगा बड़े ई और उ में परिबर्तित हो जाएगा यह अपना आपको मेरे सुत्र रिखवादी इसका स्क्रिंशोट ले लिजे आलाम से आपकी समझ में आएगा मैं क्या करें अब इसको क्या करन का काम भी करती है कि यानि आपको निरोग अपन के ऐसे देखते हैं किती बार हमें ऐसे निरोग पाये जाता है जबकि यह निरोग गलत है शुद्ध निरोग क्या है यह निरज आपने देखा होगा निरज शब्द अपन को ऐसे दिखता है तो यह भी आपका गलत शुद सब्भूप आपके गलते हैं कि निरोग तो आपने कि यह ही देखा है कहीं पहलए अगर आप देखते हैं तो यह निरोग क्या है बड़ी बड़ी जहां पर सब उसके पती है दुराज में भी आपकी देखा होगा आपको दुराज जब करते हो तो ये दुराज मिलता है दू यानि होता है बुरा दू यानि होता है देखिए जो दू होता है न ये दू दू का अर्थ होता है आपका बुरा बेकार तो आपका ये क्या है बेकार तो ये दू लेकिन जब ह क्या करते हैं रा से मेल कर रहे हैं संधी कर रहे हैं तो यह वाला दुराज आएगा शुद्धी करन यानि आपका क्या एगा यह दुराज तो आपका यह गलत शुद्ध क्या है यह यह सभी जो काले पैंट से मैंने लिखे हैं वो सभी की सभी शुद्ध है तो मैं यहां पर चोटी आपका क्या है निरोज फिर आपको नी के बाद आपका विसर फिर निरज पिर धी छोटी विसर के बाद आपका क्या है रच धीरण फिर आता है नी नी छोटी यह आपको बड़ी दिखरी यह आपकी छोटी विसर्ग विसर्ग के बार आपका रोग नीरंद्र यानि अगर आपको इस तरह शब्द मिलते हैं और आप उनका विच्छेद करते हो तो आपको हस्वी करण करना पड़ेगा अगर आपको विच्छेद युक्त शब्द करने हैं और आपको संधी बनाने हैं तो आपको दिर की करण करना ही पड़ेगा यानि हस्व यानि छोटा और धिर यानि बड़ा तो धिर की करान आपको करना ही पड़ेगा यह है मेरा नियम नमबर 6 आप इसका स्क्रीन छोट ले सकते हैं या आप इसके या इसको उतार सकते हैं चुलिए जिन्हों ने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं और आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या इसे लाइक कीजिए जिससे आपको मेरे आने वाले जो वीडियो जो आपको अच्छे तरह मिल जाएं समय सम आपके SI और UPSI, UPSSC, MPSSC और आपके 1st grade 1, 2nd grade 1 की भरती आने बारे और जो अभी जो लेटेस आभी जो भरती निकलिया कर उनमें कोई कारणवस किसी कारणवस रह गया है तो यह आपके लिए बहुत अच्छा समय है आपकी तैयारी करने का घर बेटे तैयारी करने का मौका हैं, कई बार आपको जाने की आविशक्ता ने और आपको अपनी तैयारी को और अच्छे तरह बनाना चाहते है तो आप डीजर सर्क्लासेट पर जाएए अगर आपको add-free मेरे वीडियो देखना चाहते हैं तो डीजर सर्क्लासेट का app डाउनोड़ कीजये वहां आपको मेर प्रशन के संबंदित आपको प्रशन मिलेंगे जो आपको पिसले परिक्षाओ के विकत परिक्षाओ के प्रशन है उनको आप हल कीजिए और जो भी आपकी समस्या है मुझसे आपको संपर्ख कर सकते हैं और मेरा जो नंबर आपके पास है ही तो यह आपके है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए जिनना नहीं मेरे पेचले वीडियोज ने दीखे हैं उन्हें लाइक मेरे चैनल पर जाके आप आई बटन दिख रहा होगा उसको क्लिक कीजिए तो मेरे सारी फिस वीजियो आपको बिजन जाएंगे में कि लिए आपका नियम नमबर 6 आगे चलते हैं हम नियम नमबर 7 की तरफ नियम 2 नियम 6 क्या था था हस्व का दिय करूं अब नियम नमबर साथ में क्या है नियम नमबर 7 सुना होगा आपका नियम नमबर साथ में विसर्ग का विसर्ग ही रहेगा विसर्ग कोई भी परिबरतन नहीं होगा विसर्ग विसर्ग में ही रहेगा नियम नमबर आपका साथ आपने कुछ शब्दों पर देखा होगा, कुछ शब्द आते हैं, देखें कि मालीजे मैं आपके लिए कुछ शब्द लेख रहे हूं और आपको ये देखना है कि ये शुद्ध है या अशुद्ध। शब्दा आता है आपके सामने मनो कामना अधो पतन पयो पां पयो पां आगे शब्दा आता है आपके पास अंतो कथा ठीक है? अब आपको ये बताना है ये शब्द शुद्ध है या अशुद्ध अगर आपको वास्ता में हिंदिया की तरह पढ़ रहा है तो आपको जानकरी होगी खल मैंने एक शब्द लिखवाया था आपको मनोश चिकिस्था आपको दिखवाया था मनश मणोचिकिस्या हाँ मणोचिकिस्या ज्यादा तर ऐसे ही लिखते हैं अगर मैं कहूँ कि ये शब्द पूरी तरा गलत है कि मैंना मंचिकिस्या कहते लिखते हैं पिर आपके श श दुबारा देखो शब्दाया मना यह आपका शुद्ध, आपको के मनम ऐसा सब्द तो हमने कभी देखा ही नहीं यह आपकी इस तरह शुद्ध बता रहे हो, क्योंकि आपका मनह, मनह के बाद आपका अगोशवन चा, चिकिस्ध से मेल हो रहा है तो शुद्ध, आपके शा में परिवर्शित हो जाएगा, यह मैंने कल आपकी नियम में करवाया था, आपकी नियम नमबर और ये शुद्धी करण ही आपके नंबर को ले जाती है, आपको ध्यान रखना ही, जो हम संधी बढ़ रहे हैं, मेल और समझोता ही नहीं करा ले है, हमें इसमें शुद्धी करण का भी ध्यान रख रहे हैं, मात्रा क्या रही है, हिंदी क्या है, मात्रा, बिंदी, हलंत, विसर आपका नियम नंभर नहीं सकते। विसर आपका विसर की रहेगा चले देखते हैं अब मैंने कराया आपका अगर मैं कहूं भी मनो कामना आपकी गलते अगर शुद्ध मनो कामना लिखूं तो मना चले मैं ब्लेक पैन रेट पैन से लिखते हूं आपके तो मैं कहूँ आपके शुद्ध मनो कामना आपकी है मना कामना अधो पतन अधा पतन पया पान पया पान अंत्ह पत्हा अधो आपके शुद्ध में कभी भी नहीं देखे अच्छा आपने प्राता काल तो देखा ही होगा प्राता काल प्राता काल तो हम इसी तरह लिखते हैं कभी आपने गऌर करनी इकभी खोशिश कि प्राते काल हम उन्यूंप कर रहे हैं शले प्रिवाश्य देखते हैं यूं करते हैं इस जो शब्द लिकाये प्राते काल तो ऐसी लिखते हैं कोई पता है तो बाकी शब्द तो आपने नहीं देखे होंगे उनमें थोड़ी बहुत गलती भी कर दी होगी प्राते काल तो आप ऐसे ही लिखते हो अगर आप प्राते काल यह से लिख रहे हो तो इसका कभी कारण और खोजने के आपने अगर खोशिश की होगी तो मैं उस कारण को यहां आपकी सामने बता रही हूँ यदि आपका विसर्ग से पहले आ या आ वर्ण आए आ या आ स्वर आए और विसर्ग के बाद का या खा काखा और आपके पापा काखा और पापा मैंने बताये थे अगोश वर्ण होते हैं काखा और पापा यानि बर्ग का पहला और दूसरा अगोश वर्ण होता है तो आपके प्रकरती भाव यानि जैसा की तैसा प्रकरती भाव यानि जैसा की तैसा यानि आपका कुछ भी परिवर्तन नहीं होगा इसको कह सकते हैं प्रकरती भाव की संधी अगर मैं इसको नाम दू प्रकरती भाव की संधी तो इसमें कोई दुराय नहीं होगी क्योंकि जै उतर के आ रहा है ठीक है चलिए अब मैं इनको आपके परिभाशा लिखवा देती हूँ परिभाशा यदि प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण की धनी प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण की धनी में विसर्ग से पहले आ या आ स्वर आएं आ या आ स्वर आएं एवं इसका मेल दुत्य शब्द में आएं अगोश वर्ण मैं गोश और अगोश को आपको पिछली क्लासों में बता चुकी हूँ आपको वहाँ जाके मेरे वीडियो देखने होंगे कि अगोश और अगोश क्या है तो संधी करने पर कोई परिवर्टन नहीं होता हमान में आया है चली देखते हैं यदि विसर्व प्रिथम शब्द के अंतिमवन की दोनी में विसर्व से पहले आपके आ या आ आएं और इसका मेल आपके दुत्य शब्द में आए काखा और पाखा से हो तो संधी करने पर कोई भी परिवर्टन नहीं होगा पहले क्या हो रहा था आपके हमें क्या मिल रहा था परिवर्टन मिला था संधी क्या है परिवर्टन है लेकिन यहां हम क्या कर रहे हैं प्रकरती भाव की संधी कर रहे है यानि सब्द जैसा है जैसा ही रहेगा कुछ भी इसमें परिवर्टन नहीं होगा कुछ शब्दों में हमें ऐसे शब्द देखने को मिलते हैं कि बहुँ यह ऐसा होगा लेकिन इए पूरी तरह गलत होता है हम क्या कहते हैं मनों का अमना आपके तो हमने देखा था आपके जो आ का में नियम नमबर जब मैंने आपको एक करवाया था तब मैंने अगर आपने मेरी क्लांसे देखे हूँ तो नियम नमबर एक में मैंने विसर को ओ में परिवर्टित करा था मैंने अगर आप मेरा name number rule number 1 देखा हो तो मैंने विसर्ग को किसमे identifying परिवर्चीज करा था आपके ये है मेरा name number 1 मैंने विसर्ग कर्या था ओम लेकिन इसके सामने आपने condition थी यानि आपके क्या थी? कुछ कारण थी, क्यूं? विसर्व से तहले आपके क्या आए आ केवल छोटा और विसर्व के बाद आपके गोश्ट बड़ में क्या क्या आपका का आपके होगा गा गा रा आपके होगा चाछा जा जा या या आपके होगा टाठा डा धा ताठा माता ठाठा भी धा रा दा धा ना आपके बा भा मा और क्या होना चाहिए आपके या होगा या रा ला बा और एक सौर और आपके हा और क्या होने का होगा आपके समस्त सर होगा यानि आज पहले गोशवण ये क्या है गोशवण है ये होगे तभी तभी उसी परिस्तिती में आपका ये आपका क्या हो रहा था ओमे परिवर्थित हो रहा था लेकिन यहां क्या है अगर आप गोर करोगे तो विसर्ग से पहले आ तो मिल रहा है आपको विसर् 1 3 4 5 वारा तो यहां पर 3-4 5 वारा तो यहां पर यह परिवरतित नहीं होंगे क्योंकि यह अगोषवर्ण है और आपके ओं में परिवर्टन होने के लिए गोषवर्णИंookie आओना आप आवशक है यह PayPal कित से करा रहे है ओगोषवर्णिंएRO से का फा और पा और वहा चलिए इसका सुत्र है इसका सुत्र या कह सकते हैं नियम यदि विसर्ग से पहले आपके आ या आ आए और विसर्ग के बाद आपका हो का का खा या फिर हो पा फा तो आपका जो विसर्ग है उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा विसर्ग जियों का त्यूं ही रहेगा याद रखना विसर्ग से पहले आ आ का खा से मेल पाफा से मेल विसर्ग में कोई भी परिवर्तन नहीं क्योंकि ये विसर्ग क्या है अगोश वर्ण है अगोश वर्ण बार बार कह रही हूं बรग का पहला और दूसरे वण चलिसेगा, तो यह अगोष वणों से मेल हुरहा है, तो विसार में कोई भी परीवर्तन नहीं होगा, यहां से प्रेशन बनते हैं, शुदी करण के काम आते हैं, मैंने आपके हाम अशुद शब्दि भी लिकते हैं बहुसी बार हम confuse रहते हैं क्योंकि हम लिखते हैं सही है हमारी देनिक जो जीवन है देनिक चर्या है उसमें हम इस तरह ही लिखते हैं शब्दों को लेकिन जो गलत हैं काले पहन से जो मैंने लिखे हैं वो सारे गलत हैं लाल मारकर से जो मैंने लिखे हैं वो सारे शब्द सही ह चले मैं इसका आपको विच्छेद करा देती हूँ आप इसका स्क्रीन शोट ले लिए फिर मैं इसका विच्छेद कराती हूँ जैसे की मैं इसका कर रही हूँ मना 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 के बास आपका विसर्ग विसर्ग कमेल आपका गोश्वन का मना गोशवन आगे, अगोशवन आगे, तो अरी, अगोशवन विसर्ग से पहले आ की दोनी आ रही है, हमने आपके नियम में लिखा आ आ या आ होना चाहिए विसर्ग से पहले, विसर्ग का वर्ण अगोशवन से होगा, फिर आता है अदो पतन, आ धा, विसर्ग, फिर आपका पत पा क्या है अगोश्वन का क्या था अगोश्वन विसर्ग से पहले किसकी धुनी आ रही है छोटा आ छोटे स्वर क्या है आ स्वर है फिर आये पया पान पया के बाद पान पा क्या है अगोश्वन विसर्ग का पहला इसी तरह देखे ये आपके गलत डागरियों में इन पर ये सारे शब्द गलत अंतर कथा अंतर मन क्या से लिखा था अपने नियम नंबर जब जो पढ़ाता जब मैंने आपको अंतर मन करवाया था बाई जब आपका नियम नंबर जो मैंने करवाया था तो मैंने एक शब्द भी लिखवाया था अंतर मन ये अंतर मन ये शुद्ध है अगर आपको अंतर मन आप ये कहीं देख रहे हो विसर्ग वाला इसको मैं दुवारा थाफ सुतरा लिख देदे हो अंतर मन तो वह ये पूरी तरह गलत है क्योंकि कारण बताती हूं यदि अंतर अंतर के पहले विसर्ग से पहले आ रहा है और विसर्ग का मिल मा से हो रहा है मा क्या है गोश वर मा क्या है गोश यद सगोश देखी सा मैं दो शवद बोली सा गोश और एक बोली आपके सामने गोश ये दोनों ही एक है गोश नाद कमपन कमपन सहित सा यानी सहित सा यानी सहित गोश यानी कमपन अब इसमें मैंने आपके क्या ने लगाया सा ने लगाय कमपन और इसका जो दूसरा रूप रहा होता है अपसका भिलो मिश्य Hack कह सकते है बुजए होता है अगोष तो वह क्या है आपका ब hochfeeding यह क्या है तीसरा चॉथा पांच वा जैसे की मैंने आहका वह बाता है तो विसर्द अगोश्वर्ट तो विसर्द किसमें बदला आपके रामे परिवर्थित हो जाएगा उससे पहले क्या कराता है उससे पहले क्या कराता हमने आपका विसर्द से पहले केवल केवल क्या है आए और आपका मेल गोश्वर्णत पर हो तो आपके ओने परिवर्थित हो की थोड़ी थी condition chain होई है अंतरमन अब चलते हैं इसका पय तप पह पन तपह विसर्ग पन प्राहता काल देखिए मैंने चमझाने की हिसाथ आपको बढ़ा बढ़ा लिखा है विसर्ग आपको छोटा ही लगता है तो यह शब्द बनते हैं या मैंने आपके इसके और वी उधारण बताया है यानि आपके नियम नमबर 7 के ही उधारण है अगर आपको रजोकन इस तरह दिखता है तो सही है अगर आपको रजोकन ये दिख रहा है तो ये पूरी तरह रजोकन गलत फिर आएगा अंतव करण अंतव करण भी यदि आपको विसर्ग नहीं मिलता है तो भी गलत वयो करम आपको ये दिखता है तो भी ये पूरी तरह गलत मना कल्पित में अगर आप विसर्ग का थाल राक्र रेकमार्कर से लिखे हैं वो सभी हैं और जो रेकमार्कर से लिखे हैं वhou आपके विछेद करा आ 많은 विसर्ग कंदी का प्रक्रति भाव रेता है जानि प्रगति भाव यानि जैसा की तैसा जोंकी त्यों ही आ जाएगा विच्छेद करने के परचाद भी संदी करने के बाद भी रज प्लस करण फिर आएगा अंतहा अंतहा धन करण वयकरम मना कलपित तपह ये है आपका नियम नमबर आपका साथ नियम नमबर साथ यानि विसर्ग क्या हो जाता है आपका विसर्ग ही रहेगा चलिए आज के लिए इतना ही वाकी आपकी इसी का एक और रूप में बताऊंगी नियम नमबर आप में क्या होता है विसर्ग का लोप हो जाता है यानि विसर्ग का चुप जाता है वो खतम हो जात जित्यों में चुपेगा या किस कारोनों से चुपेगा यह हम आने वाली क्लास में देखेंगे ठीके तो जिसको भी मेरी क्लास में पसंद आ रही है वह सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए आज के लिए इतना ही आज के लिए धन्यवाद